तो स्वागत है आप सभी को फिर से एक बर हमारी यूटूब चैनल अवीजन इंस्टूट अवीजन फॉर गॉर्मेंट जॉब आज हम फिर से लेक्या है करेंट एफेस बेस्ट ऑन 10 अपरिल 2020 कल करेंट एफेस में हमने 9 अपरिल के डिसकस किया था और कुछ होने होंते हैं हमें चे Apa था अवां उसको से ब्योंट बॉक्स के तरव और उसको डिसकस करते हैं तो पहला कोशन आज है कि कौ सा फंटन-अ-मेरिकंशन फंटन एंसा एंसा एक प्लेजए कि डिटेड़ी pure 3.5 million 3.5 million hydroxy chloroquine tablets कौन सा ये फर्म जो की इंडियन अमेरिकन फर्म है जो की डिसाइड किया कि इतना डोनेट करेगा ये cities या फिर countries में जो में COVID-19 के जो hot spot है या फिर center से वहाँ पर तो इसका जो हमारा एंसर हो जागा एमिनल फर्मासिटीकल्स ने एक प्लेज लिया है फिर ऐसा अपना वह दिया है कि हम डोनेट करेंगे अमेरिका ये कुछ hot spot जगा जहां पर COVID-19 का मतलब बहुत खतरनाक इंपेक्ट रहा है तो कितना डोनेट करेंगे 3.5 million hydroxy chloroquine जो सलफेट का टेबलेट से वह दोनेट करेंगे अब ये जो मेन डोनेट करने के जगा बताया गया वह रखा गया न्यू यूर्क जो की टेबलेट्स डोनेट करेंगा ये कंपनी hydroxy chloroquine जो है ये जनरली क्या है एक कली बता था आपको एंटी मिलेरियल ड्रग्स है तो इसको फर्स सिंतेसाइज किया गा था आपको ये नूट करके रखना है तलते हमारे एक कंट्रेक करनेका पंद्रेट डिस्टिक्स को इसमें सब कौन सा नहीं है तो यह जागा अलिगर्ड डिस्टिक्स जहां पे जोवर्मेंट योगयाज से यूपी के उन्होंने एक high level मिटिंग को चेयर करके ये बोला कि जहां पर ये खतरनाक रूप ले चुका है जिस डिस्टिक में नंबर अब केसेज बढ़ रहा है उसको हम कंप्लेटली सील कर देंगे उसके डिस्टिक के लोग कहीं नहीं निकल सकते हैं यहां से वहां भी निगा सकता है कल दली में भी ये क भारनपूर, फिरोजाबाद, बुलंद सहर, बरेली, बस्ती, महराजगंज और सीतापूर ये 15 डिस्टिक हैं उत्तरप्रदेश के जो की कॉप्लेटली सील रहेंगे उनको सील कर दिया गया है तो यह एक बहुत इंपोर्टेंट डिसीजन है वाई गॉवर्मेंट अव उत् क्योंकि ये हमारे कंट्रेश में भी बहुत ही इंग्रेजिंग नंबर में फैल रहा है इसका एक ही उपाय है घर में रहे है लोगों से ना मिले चलते हैं नेक्स कोशन के तरफ कौन सा स्टेट अपने नेटिव्स अपने स्टेट के स्टेजन उनको 2000 रुपिया 2000 रुपीज अकाउंट में प्रवाइड कर रहा है जो की बाहर विस स्टेट के बाहर रह रह रहे हैं वह इससे स्टेट में लॉट नहीं से लाजे में नहीं पा रहा हैं तो यहां पर जो हो जाघर 약 400 रुपिया करते हैं तो उनके यकाउंट में घरकी अर रुआ का एक fill के उनको लिजए यहां से हम अपको बता तो बताना है कि मनिपूर केобраз कौनर को Park है चालते हैं नेक्स question के तरब हमाहें और नेक्स कोछन होसं है कि की स्टेट के इंगिलेंग इस्ट्री ने एक रॉबोट इंटरनेट कांट्रोल रॉबोट बना ली है जो की पैसे से डाकोटार के बीहाफ पर करते है लेकिन वह एंट इंटरनेत कंट्रोड रहे गा तो यह सथ यह सब्सक्राइब यो एक सबस्क्रेश को करने के लिए पाइस बनता है शाथikit मेटल सीट्स और मोटर्स को यूज करके इसने एक बनाया है कोविट 19 प्रेसेंट को एटेंड करने के लिए एक रोबोट यह रोबोट जाके ऑंदर वीफ डॉक्टर वो पेसेंट को एटेंड करेगा इस्टुएंट का नाम अगर नोट करना तो आप नोट कीजिएगा योगे मेटल सीट्स और मोटर से बनाया गया है तो अटेंड प्रेसेंट सब्कोविद 19 ऑन बिहाब दॉक्तर बहुत बड़ी एक खोज है अगर इसको आई सीमर अप्रूब करेगा तो यह हमारे देश में काम आएगा और उसके लिए नेक्स चलते हैं कि कल हमें कोश्चन बताए थ सुन्दर पीचाई मार्क जगरबग जैक डॉर्सी या फिर केविन सिस्ट्रॉम तो इसका जो एंसर हो जाएगा जो ट्वीटर के जो सीओ या फाउंडर है वह हो जाएंगे जैक डॉर्सी ने वन बिलियन का वन बिलियन डॉलर का एक एमांट डोनेट किया है इन अमेरिका सबसे हाइस सिंगल डोनेशन रहा है जो जितना लोग डोनेशन कर रहे है तो यह सबसे ज्यादा रहा है अभी के लिए वन बिलियन डॉलर और यह जो जैक डॉर्सी है उनका 28% डॉर्सी का टोटल वेल्थ है मतलब कि वह जितना कमाते हैं उसका 28% मतलब कि अल्मोस्ट वन फ चैरिटी स्टार्ट स्मॉल लल्सी बोल के चैरिटी है उसमें उसके तुरू वह डोनेट कर रहा है ठीक है चलते हमारे नेक्स कोच्छन के तरफ आजका जो नेक्स कोच्छन है कि SIDBI कितना कैपिटल कितना वर्किंग कैपिटल देने जा रहा है MSME मनुफेक्टरिंग इसेंचनल एइसेंचल आइटेम के लिए कितना हम अंट दे रहा है MSME मेडियम एंटरप्राइज के मैनुफेक्टरिंग एपेंटव इनडिया इसका नहां है उसके तुरू वह इतना का एसिस्टेंस प्रोबाइट कर रहा है एक चीज और यहां पर देख लीजिए कि अगर पूछ सकता है MSME के present minister कौन है तो वह हो जाएंगे हमारे नितिन गटकरी जो कि वह अभी भी वह हमारे ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर भी है तो नितिन गटकरी MSME की भी मिनिस्टर है ठीक है चलते हैं हमारे निक्स कोश्चन के तरफ तो हमारा आज के जो निक्स कोश्चन है कि कौन सा स्टेट डिसाइड क्या है यूट्व लॉंच करने के लिए यूट्व चैनल लॉंच करने के उनके स्टूडेंट चिल्रेंट जो घर में बैठ रहा है लॉक्डवन प्रेड में ताकि वह लर्ण कर से कुछ पढ़ाई सीख सब्सक्राइब कि देखिए स्कूल को दो जुन तक फर्दर नोटिस तक बंद कर जिएगा सारे स्कूल्स को तो एक स्टेट गवर्मेंट का अच्छा यह करते रहे तो यहां पर बताना है तो यह आपका साथक पदर गवर्मेंट सैन् चनल को बघ्वक कर देंगे स्वस्थ के सिपाही कि यहां पर पढ़ानमंति भारत्य जन और सधी परियोजना बोलके एक स्वस्थ का सीपाही एक स्कीम किया गया जो कि मेडिसन जिलीवर करेगा वेडियस पार्ट और जितना सर्विशेश रोथा से फार्मेसिट्स के साथ मतलब जीतना भी हो सकता है जन अस्वधी केंद्र जो कि हमारे इंडिया में एक एप भी इसका है और सदी केंद्र बोलके आप देख सकते हैं कि वह जन अस्वधी केंद्र एक आप आता है गुवर्मेंटर फिटा उसमें आपको पूरा दवाई का सब्स बहुत इंपोर्ण है उसके बाद चलते हैं आज के नौ नंब्र कुस्चन के तरफ कौन से मिनिस्ट्र ने लांच किया समाधान चैलेंज्ट वाइंस कोविद नाइटीन ? विससे कि हम कल भी शन्जीवनी और अपरेशन का आंप करेंट समाधान किसे लौंच किया मिन्स्री development ने लॉंच किया है मिनिस्ट्र फिमन एचाइडी मिनिस्ट्र जिसको हम बोलते हैं उसने लॉंच किया है समाधान समाधान एप टू फाइट एगंस कोविड अब यह कैसे फाइट करेंगे आप लोग नोबेल कॉरोना वाइरस को इसके तुरू तो इसमें जो कि एचाइडी मिनिस्ट्र एटर जिए अपको बताते कि यह स्टुएंट के लिए इडिकेटर्स के लिए स्टाइट जो करते हैं उनके लिए करने का एक मौका दे रहा है इसका लांज अप्रील 14 को रखाया हूँ अपना आइडिया कर सकते हैं आइडिया को सेयर करें कैसे हम कोविड-19 को फाइट करें और उसका दो पार्ट में डिवाइट किया एगा है ट्रेक ओन में है आइडिया सिमुलेट वीन नंबर ट्रेक 2 र महां पर सेयर कीजिए वह गौवर्मेंट उसको जरूर अपनाएगा उसके बाद चलते हैं नेक्स कोशन के तरफ तो आज के हमारा नेक्स कोशन क्या है कि हाव माच फंड एड अनॉंस बाई यूएस एड टू इंडिया के लिए कितना एड हेल्प या फिर कि एक हेल्प दे तो फाइट अगेंस देखें इंडिया और यूएस का अभी अभी के टाइम के लिए बेस्ट हो गया आज भी डॉनल्ड ट्रम्प ने ट्विच किया है थैंकिंग मोधी गोव्मेंट या फिर मोधी और पीम नरंद मोधी क्योंकि इंडिया ने अल्टिमेटली फाइनली क्या किया है कि बैन उठा दिया है हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन जो की एंटिमेले ड्रग से साथ पैरासिटल मोल का एक्सपोर्ट पर अब वस आपने नेवरिंग कंट्रीज के साथ साथ कुछ जो मुस्ट थर्टी इंपोर्टेंट कंट्रीज आपर जहां पर ज्यादा कोरोना वहां पर ट्रांसपोर्ट करेगा तो उसी लिए यहां पर अनॉंस करता है इंडिया के लिए कोरोना वारेस को फाइट करने के लिए एक एमाउंट तो वह एमाउंट क्या है तो गौब्मेंट अफ यूएस ने डिसाइड किया है कि 2.9 मिलियन डॉलर का एड देगा भारतिय इंडियान को तो फाइट एंस पेंडेमिक और कोरोना वाइरस उस एजनसी फोर इंटेनेशनल डेवलपमेंट जिसका उस एड है उसका फूल्फर में उस एजनसी फूर इंटेनेशनल डेवलपमेंट इस वह अभी हेल्प कर रहे है इंडिया को 2.9 मिलियन का डॉलर देखे बहुत बड़ा है आज के लिए तो फाइट एंस था कोविट नाइंटीन सेम वे में आपने दिखा होगा कि सायद अमेरिका गुवर्मेंट यह भी डिसाइड कर रहा है कि वर्ल्ड हेल्थ का फंडिंग पे रूप लगा दे क्योंकि अमेरिका सबसे ज़्यादा फंड करता ह और साथी साथ उसका फंडिंग रोपने वाला है आपको पता वहाई से स्टेटिक कोश्टन हो सकते तो प्रेसिजिएंट के बारे हम पुछेगा तो प्रेसिजिएंट डोनल्ड ट्रम्प है वहां का करेंशी युए जॉलर है और कैपिटल वासिंगेंट डीसी है उसका इस हैं यहां पे मनिपूर आपको बताना है साथिस्ट गवरणरर और करनाटका अधर को बताना है एक क्यो यहां पे मनिपूर में ही तो ये था हमारा कार इंटेफेर्स अगर अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजेगा और शेयर कीजेगा अपने दोस्तों के साथ कि जागा ज़्यादा वो पढ़ सके तैंक यू वेरी मच जूदे रहें एविजन इंस्टिट के साथ